हेलो बच्चों, तो आज हम solubility of gases and liquid ये टॉपिक लेकर आए हैं जो Solution चैप्टर का है। इस चैप्टर से या इस टॉपिक से यदि बोर्ड एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस आते हैं तो उसका वेटेज लगभग तीन मार्क्स का होता है। यदि Henry's Law या solubility of gases in liquid इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है तो। तो Henry's Law क्या है? एक्चुअली Henry's Law जो बेस्ड है solubility of gases in liquid, मतलब हेनरी ने यह बताया है कि आखिर लिक्विड में गैस की सॉल्युबिलिटी को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं Henry's Law क्या होता है। Henry's Law को बताने से पहले मैं आपको आ, इस सॉल्युबिलिटी के बारे में पहले बोलता हूं। बहुत से बच्चे सॉल्युबिलिटी इस टर्म का आ, को समझते तो हैं, बट यहां पर एग्जैक्टली इसका मीनिंग क्या होना चाहिए ये मैं आपको बता रहा हूं। तो किसी लिक्विड में, किसी भी लिक्विड में जब कोई गैस को डिसॉल्व किया जाता है तो उस लिक्विड में गैस की कितनी क्वांटिटी डिसॉल्व हुई है, क्वांटिटी डिसॉल्व जितनी भी हुई है उसे हम उस गैस की लिक्विड में सॉल्युबिलिटी बोलते हैं। तो कुल मिलाकर सॉल्युबिलिटी एक्चुअली में क्या है, एक प्रकार का क्वांटिटी है। क्वांटिटी है किसकी क्वांटिटी? गैस की, किसमें? जो लिक्विड में डिसॉल्व हुई है। ठीक है, अब इस क्वांटिटी को मैं किसी भी टर्म में रिप्रेजेंट कर सकता हूं। किसी भी टर्म में रिप्रेजेंट करने का मतलब यह हो सकता है कि मैं उसको ग्राम में भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं, मोल में भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं, मोल फ्रैक्शन में भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं। तो ये तो क्वांटिटी है, किसी भी टर्म में रिप्रेजेंट किया जा सकता है। ठीक है, Henry's Law में इसी सॉल्युबिलिटी को किस टर्म में रिप्रेजेंट करने वाले हैं ये हम अभी आपको बताएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं यहां पर आपको ये समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली में सॉल्युबिलिटी होता क्या है। ठीक है, चलिए अब आगे बात करते हैं। तो आ, किसी लिक्विड में गैस की सॉल्युबिलिटी को आ, किस तरीके से डिफाइन किया गया है, इसे मैं इसको आपको एक एग्जांपल से एक्सप्लेन करता हूं। ठीक है, तो आ, बहुत कॉमन सेंस बात है कि यदि आपको ए को सपोज एक कंपाउंड है ए, इसको यदि आपको बी में डिसॉल्व करना है, घोलना है, ए को बी में घोलना है, यदि आपको ए को बी में घोलना है तो डेफिनेटली ए और बी को आपको कांटेक्ट में लाना होगा।
ठीक है, तो ये कॉमन सेंस बात है, इसमें तो ना समझ, समझने वाली कोई बात ही नहीं है। ठीक है, यदि ए और बी के बीच में कांटेक्ट अच्छा है, इंट्रैक्शन अच्छा है, तो डेफिनेटली ये आपस में इंटरेक्ट करेंगे और अच्छे से डिसॉल्व हो जाएँगे। बस सेम कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पर लगाना है। मेरी इतनी बात आपको यदि समझ में आ गई तो बस हेनरीज लॉ आपको समझ में आ गया, कॉन्सेप्ट वाइज समझ में आ चुका है आपको, बस मैथमेटिकली अब हमको इसको डिफाइन करना होगा। तो देखते हैं क्या है हेनरीज लॉ। तो मेरे पास में सपोज एक कंटेनर में लिक्विड है, ठीक है, लिक्विड है, वाटर ही ले लेते हैं, चलिए कोई बात नहीं, वाटर ले लेते हैं। सपोज यहाँ पर मेरे पास में वाटर है और इस वाटर में मुझे ऑक्सीजन को डिसॉल्व करना है। अब ऑक्सीजन क्या है? गैस। वाटर क्या है? लिक्विड है। इस ऑक्सीजन को लिक्विड मतलब वाटर में डिसॉल्व करने के लिए ऑक्सीजन के जो मॉलिक्यूल्स हैं, ऑक्सीजन के जो पार्टिकल्स हैं, उसको वाटर के कांटेक्ट में लाना होगा। अब हमें ये बहुत अच्छे से पता है कि गैस में स्केपिंग टेंडेंसी होती है, ये गैसेस हमेशा दूर-दूर भागने की कोशिश करते हैं। यदि आपको सॉल्युबिलिटी बढ़ानी है, मतलब ऑक्सीजन को वाटर में घोलना है, तो इनके बीच के कांटेक्ट को बढ़ाना होगा और गैस को वाटर के कांटेक्ट में बढ़ाने के लिए हमारे पास में एक ऑप्शन है, इसके प्रेशर को बढ़ा देना। इसका मतलब यदि आप इसके प्रेशर को ऊपर से बढ़ा दें तो सभी गैस के मॉलिक्यूल लिक्विड के कांटेक्ट में आ जाएँगे और यदि वो लिक्विड के कांटेक्ट में आते हैं तो इससे सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी। क्लियर हो गया? तो ये, अ, यही छोटा सा कॉन्सेप्ट है हेनरीज लॉ का। हेनरी ने ये बताया कि आपका जो, अ, सॉल्युबिलिटी है, सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी है, सॉल्युबिलिटी में क्या होता है ये बता चुका हूँ। Solubility of gas in liquid is directly proportional to its pressure at particular temperature. ठीक है, मतलब यहाँ पर गैस का जितना ज्यादा प्रेशर होगा उतना ही ज्यादा गैस के मॉलिक्यूल्स का लिक्विड के सरफेस पे कांटेक्ट बढ़ेगा और उतना ही ज्यादा सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। ठीक है, क्लियर हुआ ये बात? तो अब मेरे पास में हेनरीज लॉ का स्टेटमेंट एक क्या है, ये बोल सकता हूँ क्या मैं? According to Henry's law, according to Henry's law क्या कहा जा सकता है? The solubility The solubility of a gas in liquid at constant temperature, at constant temperature is directly proportional to, directly proportional to pressure of the gas. ठीक है, तो सॉल्युबिलिटी के लिए, सॉल्युबिलिटी जब प्रेशर ऑफ गैस जितना ज्यादा होगा गैस की सॉल्युबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी। ठीक है, चलिए अब हम इसका, अ, दूसरा कॉन्सेप्ट और दूसरा लॉ या दूसरा स्टेटमेंट जानने की कोशिश करते हैं। तो दूसरे, अ, स्टेटमेंट को भी समझने के पहले हम एक एग्जांपल रिफर कर लेते हैं। सपोज अगेन यहां पर आपके पास में कुछ लिक्विड है, ठीक है, और इसके ऊपर से मैंने गैस फ्लो किया, ठीक, ये इंपॉर्टेंट, अ, रिलेशन है, ये सेकंड स्टेटमेंट जो हेनरीज लॉ का है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप केयरफुली सुने। सपोज आपके पास में लिक्विड है और उसके ऊपर से मैंने गैस फ्लो करा दिया, और ये गैस एक्चुअली में मैं, मैं बोल देता हूं ये है एक्चुअली में मिक्सचर, मतलब मिक्सचर ऑफ गैसेस है, और ये भी मैं कह देता हूं सपोज ए और बी का है, ठीक है। तो गैस ए और बी को मैंने लिक्विड के ऊपर से फ्लो कराया। अब ए और बी इस लिक्विड के कांटेक्ट में आएंगे, जैसे ही वो कांटेक्ट में आएंगे ये डिसॉल्व होंगे, ठीक है। मैं ये कहता हूं सपोज कि इस गैस के मिक्सचर में ए है मान लो कि 20% बाय मोल और, अ, बी है सपोज 80% बाय मोल, तो डेफिनेटली ए और बी में से कौन सा गैस ज्यादा इस लिक्विड में डिसॉल्व होना चाहिए, तो बी होना चाहिए। क्यों होना चाहिए बी? क्योंकि बी का क्वांटिटी ज्यादा है, बी का प्रेशर ज्यादा बनेगा। जैसे मैंने यहां पर, अब यहां पर ये देखिएगा गैस का मैंने तो बोल दिया कि प्रेशर जितना ज्यादा होगा सॉल्युबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी, तो ए और बी मिलकर यहां पर प्रेशर लगाएंगे। अब ए की क्वांटिटी कम है, बी की क्वांटिटी ज्यादा है, तो definitely the pressure exerted by the gas B is greater than pressure exerted by gas A. तो ए का प्रेशर बी के कंपेयर में कम है या बी का प्रेशर ए के कंपेयर में ज्यादा है, तो डेफिनेटली ये बी जो है वो इस गैस, इस लिक्विड में ज्यादा डिसॉल्व होगा।
ठीक है, अब सपोज मैं यहां पर बी की क्वांटिटी को बोल देता हूं जो डिसॉल्व हुआ वो है एक्स बी सपोज। ठीक है, ए की जो क्वांटिटी यहां इस लिक्विड में डिसॉल्व हो गई है वो सपोज है एक्स ए। अब एक्स ए और एक्स बी को क्वांटिटी ना बोलकर मैं और अच्छे वर्ड्स में बोलूं तो यह है मोल फ्रैक्शन, किसका, बी का। ठीक है, तो मैंने ये कहा दिया कि बी का मोल फ्रैक्शन जो डिसॉल्व हुआ वो है एक्स बी, ए का मोल फ्रैक्शन जो डिसॉल्व हुआ वो है एक्स ए। तो डेफिनेटली यहां पर एक्स बी ग्रेटर है एक्स ए से। अब यहां पर क्या कंक्लूजन आप बोल सकते हो, ये ज्यादा डिसॉल्व हुआ, क्यों ज्यादा डिसॉल्व हुआ, क्योंकि इसकी क्वांटिटी ज्यादा है, क्योंकि इसका प्रेशर ज्यादा होगा। ए और बी में से यदि प्रेशर का कंट्रीब्यूशन देखा जाए तो pressure of B is greater than pressure of A. अब टोटल प्रेशर में ए और बी के इंडिविजुअल प्रेशर को हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं उसे partial pressure. तो मैं ये कह सकता हूं कि बी का partial pressure ज्यादा है, बी का partial pressure ज्यादा है, इसीलिए उसका मोल फ्रैक्शन ज्यादा आ गया, इसीलिए वो ज्यादा डिसॉल्व हो गया। बस यही तो हेनरी ने कहा है। हेनरी ने ये कहा कि जिस गैस का partial pressure जितना ज्यादा है, partial pressure of gas in gaseous mixture, यदि गैसियस मिक्सचर है तो डेफिनेटली इंडिविजुअल गैस का partial pressure होगा। अब partial pressure जिसका जितना ज्यादा है उसकी सॉल्युबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी लिक्विड फेस में, उसकी सॉल्युबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी लिक्विड फेस में। मतलब ये हो गया कि partial pressure of a gas is directly proportional to mole fraction of the gas. चलिए इसको मैं नेक्स्ट पेज में Henry's लॉ के स्टेटमेंट को लिखता हूं, जो कि बहुत ही सिंपल अब आपके सामने आ गया है। अब देखिएगा, मैं स्टेटमेंट लिखता हूं और उसके बाद हम समझते हैं क्या होगा। According to Henry's law, according to Henry's law, at given temperature, at given temperature, the solubility, the solubility of a gas is directly proportion proportional, directly proportional to, directly proportional to the mole fraction, sorry, directly proportional to partial pressure of the gas. ठीक है, क्लियर हो गया। According to Henry's law at given temperature the solubility of gas is directly proportional to partial pressure of the gas. तो यदि, अ, partial pressure gas, यदि gas ए है और इसका partial pressure है पी ए, तो definitely partial pressure is directly proportional to क्या होगा, mole fraction of the same gas in liquid phase. ठीक है, तो P A is equal to K H into X A. What is K H? K H is nothing but Henry's constant. इसी साइंटिस्ट के नेम पे बना हुआ है Henry's constant. ठीक है, तो मैं आपको एक बार फिर से ये बता देता हूं, क्योंकि न्यूमेरिकल सॉल्व करने में बच-, करने के समय बच्चों को बहुत सी प्रॉब्लम आती है, इसमें वो अच्छे से समझ नहीं पाते हैं। तो मैं आपको एक बार फिर से बोल देता हूं, ये आपके पास में लिक्विड है, एक बार लास्ट बार बोल रहा हूं, ये आपके पास में लिक्विड है, यहां पर से गैस फ्लो हो रहा है और इस गैस का pressure, partial pressure suppose PA है, तो ये partial pressure जितना ज्यादा होगा इसकी क्वांटिटी यहां पर उतनी ही ज्यादा आ जाएगी। तो ये एक्स ए एक्चुअली में क्या है, Partial, uh, mole fraction of the gas जो कि लिक्विड में डिसॉल्व हो चुका है। ठीक है, चलिए अब थोड़ा सा के एच के बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, के एच जो है वो Henry's constant है और इसकी जो वैल्यू होती है, इसकी जो वैल्यू है वो डिपेंड करती है, depends upon nature of, nature of gas and solvent. ठीक है, nature of gas and solvent. तो अब आप यहां पर एक बात क्लियरली समझ ले बहुत आसानी से कि जितना ज्यादा प्रेशर होगा गैस का, सॉल्युबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी। जितना ज्यादा गैस के मॉलिक्यूल्स का लिक्विड सरफेस पे कांटेक्ट होगा, सॉल्युबिलिटी उतनी ही ज्यादा होगी। तो मैं ऐसा भी कह सकता हूं कि यदि आप temperature बढ़ाते हैं, तो गैस के मॉलिक्यूल्स दूर दूर भागेंगे, मतलब गैस के मॉलिक्यूल्स का लिक्विड के सरफेस पे कांटेक्ट कम हो जाएगा और सॉल्युबिलिटी भी कम हो जाएगी। दूसरी बात मैंने ये कहा कि यदि प्रेशर आप गैस का बढ़ा दिए तो सॉल्युबिलिटी भी बढ़ जाएगी। अब आप ये देखिएगा, यदि आप temperature को बढ़ाते हैं तो temperature बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी कम होगी, temperature बढ़ेगा सॉल्युबिलिटी कम, यहां पर temperature बढ़ेगी, बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी यहां पर कम होगा, यहां गलत से लिख दिया मैंने, सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी। तो temperature यदि बढ़ता है, सॉल्युबिलिटी यदि कम होती है, तो के एच Henry's constant पे क्या फर्क पड़ना चाहिए। तो आप यहां पर देखिएगा, मैंने लिखा है कि P A is equal to K H into X A. यदि temperature बढ़ जाएगा तो ये सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी और सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी तो Henry's constant बढ़ जाएगा। आप देखिएगा यहां पे X A is inversely proportional to K H, मतलब यदि सॉल्युबिलिटी बढ़ती है, यदि सॉल्युबिलिटी बढ़ती है तो के एच की वैल्यू कम होगी। या आप ऐसा बोल सकते हैं, यदि temperature बढ़ेगा सॉल्युबिलिटी कम होगी, सॉल्युबिलिटी कम होगी तो के एच की वैल्यू भी, के एच की वैल्यू बढ़ जाएगी। क्लियर हो गया? तो बहुत ही सिंपल से आप इसे समझ सकते हैं कि यदि सॉल्युबिलिटी बढ़ती है तो के एच की वैल्यू कम होगी। ठीक है ना। चलिए अब हम कुछ न्यूमेरिकल्स ले लेते हैं इस पे बेस्ड, ताकि आपको बहुत ही आसानी से ये समझ में आ जाए। तो आ, मैंने एक न्यूमेरिकल आपके सामने लिखा है, ये रखा है, ये आप देख सकते हैं एक न्यूमेरिकल। ये न्यूमेरिकल मैंने यहां पर लिखा है, this problem is like example 2.4 in NCERT book, chapter 2 आपको NCERT Solution में ये इसी के जैसा एक problem आपको मिल जाएगा। तो इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं और भी कुछ problem मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके Henry's Law पे नेक्स्ट problem जो है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी सॉल्व करा दूंगा। ठीक है, तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह होता है कि किसी कॉन्सेप्ट को समझना है आपको अच्छे से तो आप उस पे बेस्ड न्यूमेरिकल को ज्यादा से ज्यादा करें। एक बार थ्योरी पढ़ें, फिर न्यूमेरिकल बनाएं, उसके बाद फिर से थ्योरी पढ़ेंगे तो आपको चीजें बहुत क्लियर हो जाएंगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ये problem क्या है।
तो problem थोड़ा देखने में बड़ा दिख रहा है, डेंजर दिख रहा है, बट बहुत आसान है, केयरफुली सुने और देखें। If nitrogen gas is bubbled through water at 293 Kelvin, how many millimoles of nitrogen gas would dissolve in 1 liter of water? यहां तक के problem को यदि मैं एक्सप्लेन करूं तो मेरे पास में यहां पर एक कंटेनर है और इसमें मेरे को लिखा, यहां पर मेरे पास में है 1 लीटर वाटर। 1 लीटर वाटर है, मतलब मैं इसको बोल सकता हूं कि ये 1 केजी वाटर है, क्योंकि वाटर की डेंसिटी आपको पता ही होगा 1 केजी पर लीटर होता है। ठीक है, तो अब हम फिर से क्वेश्चन में आ जाते हैं कि इस क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि how many millimoles of nitrogen gas would dissolve in 1 litre of water. मतलब यहां से मैंने क्या फ्लो कराया है, नाइट्रोजन गैस को फ्लो कर किया है। ठीक है, assume that nitrogen exerts a partial pressure of 0.987 bar, मतलब यहां पर प्रेशर दिया हुआ है नाइट्रोजन का कितना, ये है 0.987 बार। ठीक है, गिवन दिया, गिवन है आपको the Henry's law constant for nitrogen at 298 kelvin is equal to इतना बार, Henry's constant आपको नोन है। डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड problem है, आपको मैं गिवन वैल्यूज लिख देता हूं। partial pressure of nitrogen आपको नोन है, ये है 0.987 बार, बार प्रेशर का एक यूनिट है, और Henry's constant जो है ये आपको गिवन है 98.7 किलो बार। ठीक है, Henry's लॉ को मैं अब यहां पर फॉर्मूला लिखता हूं। क्या होता है, नाइट्रोजन के लिए यदि मैं अप्लाई करूं तो P of N two is equal to K H into X of N two. ये x of N to कौन क्या है कि यहां पर आखिर कितना नाइट्रोजन डिसॉल्व हो गया। ठीक है, कितना नाइट्रोजन यहां पर डिसॉल्व हो गया। यहां एक बात और मैं बता देता हूं आपको, Henry's लॉ में जो कांस्टेंट है इसका यूनिट क्या होगा, तो ये है एक्चुअली में मोल फ्रैक्शन। मोल फ्रैक्शन तो यूनिटलेस होता है, तो जो यूनिट प्रेशर का होगा वही यूनिट हेनरी कांस्टेंट का होगा। ठीक है, अब चलिए वैल्यूज पुटअप कर देते हैं। वैल्यूज पुटअप करने के पहले मैं मोल फ्रैक्शन को थोड़ा और मॉडिफाई कर लेता हूं। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं P of N to मतलब partial pressure of nitrogen is equal to Henry's constant into mole fraction of nitrogen. तो मोल फ्रैक्शन ऑफ नाइट्रोजन क्या होगा, moles of nitrogen upon moles of nitrogen plus moles of water.
ये ऐसा क्यों? तो यहाँ पर देखिएगा, एक्चुअली में ये X of N two nitrogen यहाँ पर डिसॉल्व हो गया है, तो नाइट्रोजन जितना डिसॉल्व हुआ है उसे ही मैं यहाँ पर किसमें डिसॉल्व हुआ है, ये वाटर में, तो नाइट्रोजन के moles upon total moles. Total moles में क्या क्या आ जाएँगे, नाइट्रोजन के मोल्स और वाटर के मोल्स। अब यहाँ पर ये एक हम अपने कन्वीनियंट के लिए एक यहाँ पर काम करने वाले हैं, और वो हम क-, क्या काम करने वाले हैं देखिएगा। हम ये कंसीडर करते हैं कि ये जो नाइट्रोजन गैस है लिक्विड में बहुत कम डिसॉल्व होता है, या आप ऐसा भी बोल सकते हो कि यहाँ पर जितना वाटर है उसके कंपेयर में नाइट्रोजन के मोल्स यहाँ पर कम होंगे। तो इस बेसिस पे मैं ये कह सकता हूँ कि ये मोल ज्यादा है, ये मोल कम है, और यदि किसी बड़ी वैल्यू में छोटी वैल्यू को ऐड किया जाए तो मैं इसे नेग्लेक्ट भी कर सकता हूँ। वैसे सही तरीका यह है कि आप इसको नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए, बट हम अपने कन्वीनियंट के लिए और कैलकुलेशन इजी करने के लिए हम उसे नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो अब हम ये यहाँ पर वैल्यूज पुट अप कर लेते हैं। Partial pressure of nitrogen कितना है? Partial pressure of nitrogen है point nine eight seven. Henry's law, Henry's constant है 98.7, लेकिन आप यहाँ पर Henry's constant देखिएगा, Henry's constant आपको किलो बार में गिवन है, जबकि नाइट्रोजन का partial pressure आपको बार में गिवन है। तो यूनिट कंसिस्ट करने के लिए यहाँ पर मैं किलो को कन्वर्ट कर देता हूँ टेन टू पावर थ्री, तो ये दोनों साइड पे बार हो गया, इनटू नाइट्रोजन के मोल्स अपॉन वाटर के मोल्स। ठीक है, तो मुझे क्या कैलकुलेट करना है आप देखिए, how many milli moles of nitrogen. तो नाइट्रोजन के मोल्स मुझे फाइंड आउट करना है, वाटर के मोल्स तो मुझे प्रॉब्लम में गिवन ही नहीं है, मैं कैसे करूँ। तो यदि मुझे इसमें ये कहीं से मिल जाए, वाटर के मोल्स कहीं से मिल जाए, नाइट्रोजन के मोल्स मुझे कैलकुलेट करना है, तो मेरा काम आसान हो जाएगा। तो वाटर के मोल्स देखते हैं, तो वाटर के मोल्स कैसे कैलकुलेट करें, तो बहुत सिंपल है, ये वन के जी वाटर आपको तो गिवन है, तो नाइट वाटर के मोल्स कैसे कैलकुलेट कर सकते हो आप बताओ। तो वाटर के मोल्स होते हैं mass upon molecular mass. Mass कितना है वन के जी, मतलब ग्राम में यदि बात करें तो thousand gram upon molecular mass कितना है एटीन, वाटर का मॉलिकुलर मास एटीन होता है। तो नाइट्रो वाटर के मोल्स कितने हो गए fifty five point five five. ये आपको वैसे लर्न होना चाहिए कि एक केजी वाटर में वाटर के मोल्स होते हैं fifty five point five five moles. अब इसे सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हो गया point nine eight seven डिनोमिनेटर में ये नीचे आ जाएगा, मतलब 98.7 point seven into ten raise to power three. और यहां मैं क्या लिखने वाला हूं, वाटर के मोल्स कितने हो गए 55.55। इस 55.55 को मैं इधर ऊपर ले आता हूं तो ये हो गया 55.55 और ये है मेरे लिए नाइट्रोजन के वो मोल्स जो डिसॉल्व हो गए वाटर में। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये यदि मैं पॉइंट हटाता हूं तो नीचे आ जाएंगे थ्री जीरो और यहां से एक पॉइंट हटाता हूं तो ऊपर आ गया वन जीरो, तो ये कैंसल हो गया पूरा पूरा। ये यदि जीरो को सॉल्व करें तो वन जीरो से वन जीरो कैंसल आउट हो गए, यहाँ पे हो गया ten raise to power five और ये टोटल आंसर हो गया 55.55 into ten raise to power minus five. ये हो गया नाइट्रोजन के मोल्स, नाइट्रोजन के मोल्स। लेकिन आपको कैलकुलेट क्या करना है, मिली मोल्स। तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, 55.55 into ten raise to power minus two into ten raise to power minus three. ये हो गया नाइट्रोजन के moles. Ten raise to power minus three को मैं क्या लिख सकता हूं, मिली। तो ये हो गया 55.55 into ten raise to power minus two milli moles, या मैं इसको लिख सकता हूं point five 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 milli moles, milli moles of nitrogen. ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं आपको हेनरीज लॉ समझ में आया होगा। हेनरीज लॉ के बारे में मैं एक बार लास्ट में फिर से बोल देता हूं, इस प्रॉब्लम में आप देख लीजिए, ये नाइट्रोजन का partial pressure जितना ज्यादा है उतना ही ज्यादा वो डिसॉल्व होगा लिक्विड फेस में। यहां पर बच्चे बहुत से गलती करते हैं, ये जो मोल फ्रैक्शन है ये कहां का मोल फ्रैक्शन है, लिक्विड फेस में। तो मैं उम्मीद करता हूं अब आपको हेनरीज लॉ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, या कॉन्सेप्ट वाइज बहुत आसान है, लेकिन न्यूमेरिकल इसके थोड़े कंफ्यूज करते हैं बच्चों को, इसलिए न्यूमेरिकल के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको NCERT बेस्ड कुछ और न्यूमेरिकल्स कराने वाला हूं, तो वो भी आप मेरे नेक्स्ट वीडियो में रिफर कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू।